श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, लौकिक दुनिया में धन का बड़ा भारी महत्व है। यदि आप धन नहीं कमाएँगे तो आपकी पत्नी भी आपसे संतुष्ट नहीं रहेगी। वह भी कुपित होकर के आपको नाना प्रकार से अपमानित करना प्रारंभ कर देगी। आपकी संतान आपको समय असमय नाना प्रकार के कटु वचन कह कर के और अपमानित करते रहेंगे। यदि आप अपने जीवन में धन नहीं कमा रहे हैं, आपने धन कमाने में लापरवाही बरती है तो आपके जो सगे भाई और बंधु इत्यादि हैं, वे भी आपको उनके यहाँ होने वाले मांगलिक और सामाजिक उत्सवों में बुलाने से बचेंगे। यदि कोई एकाध भाई, बंधु या उनका कोई पुत्र आपको बुलाने की सलाह भी देता है तो दूसरा उसे फ़ौरन टोंक देगा, अरे उसे मत बुलाओ, वो कंगला है, चार जनों के बीच में आकर के और हमारी पोजीशन खराब कर देगा। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत ही बेल आइकन दबाएँ, चैनल की सदस्यता लें और इसे अपने इष्ट मित्रों में शेयर करने का भी कष्ट करें। यदि आप धन नहीं कमा रहे हैं तो आपकी जो सगी बहन है, उस बहन के यहाँ भी यदि कोई मांगलिक अथवा सामाजिक कार्य होता है तो वह अपने पति को भी कह देती है, ऐसा करना, सब भाइयों को बुलाना, पर उस निठल्ले भाई को मत बुलाना। अपने पुत्रों से कह देती है, बेटा सभी मामाओं के पास में सूचना भेजना, पर वो मत कुमाऊ मामा जो है तुम्हारा, उसके पास में सूचना मत भेजना, यहाँ चार जनों के बीच में अगर आ गया तो हमारी प्रतिष्ठा को धक्का लगेगा। तो यह बात तो उन लोगों की हुई जो धन नहीं कमाते हैं। अब मैं उन लोगों की भी यहाँ पर चर्चा कर रहा हूँ जो धन कमाते हैं। तो बंधुओं, आप जो भी धन कमाते हैं, उस धन का समुचित उपयोग अपने परिवार को चलाने के लिए, बच्चे और बच्चियों के भविष्य को बनाने में आपको करना चाहिए। जब बच्चे और बच्ची बड़े हो जाएं, अपने धंधे और रोजगार में लग जाएं, कोई व्यवसाय करने लगें, नौकरी करने लगें, और फिर भी यदि उन्हें बीच में कहीं मदद की आवश्यकता पड़े तो आपको चाहिए कि आप उनकी समुचित मदद अवश्य करें। परंतु आपके पास में जो जमा पूंजी है, वो सारी पूंजी कभी भी नहीं देना चाहिए। जो आपने कमाया है, यदि आप जब तक सक्षम हैं, तब तक आप अपने कमाए हुए धन को अपने ही नियंत्रण में रखें। अब मैं उन लोगों की बात करता हूँ जिनके औलाद नहीं है और उनके पास में धन, घर, रुपया, पैसा, ज़मीन, जायदाद, रकम आदि सब कुछ है। तो ऐसे लोगों को बड़ा ही सतर्क रहने की आवश्यकता होती है, क्योंकि पूरे परिवार के लोगों की निगाह उनकी सेवा खुशामद पर कम और उनकी संपत्ति पर ज़्यादा हो सकती है। इसीलिए अपने हक की पूर्ण संपत्ति को अपने ही संपूर्ण नियंत्रण में आपको रखना चाहिए। जब जीवन का अंतिम क्षण आ जाए, तब संपूर्ण संपत्ति उस व्यक्ति को दे देना चाहिए जिसने मन से, वचन से, कर्म से और बिना स्वार्थ के आपकी सेवा की है। अब मैं उन लोगों की चर्चा कर रहा हूँ जिनका भरा पूरा परिवार है, जो कमाते भी खूब हैं। तो हमें कमाई करते समय इतना ध्यान रखना चाहिए कि हम जो धन कमा रहे हैं वह धन शुद्ध हो। कोई अशुद्ध धन हमारे घर में ना आने पाए, क्योंकि जब अशुद्ध धन आ जाता है और हमारा परिवार उसका उपयोग करता है तो उस अशुद्ध धन के प्रभाव के कारण पूरा परिवार नाना प्रकार की परेशानियों से घिर जाता है। तो परिवार में जब शुद्ध धन आता है और हमारे परिवार के लोग जब उस शुद्ध धन का उपयोग करते हैं तो उस शुद्ध धन के प्रभाव के कारण संपूर्ण परिवार संस्कारवान हो जाता है। और यदि अशुद्ध धन आ गया और उसका प्रयोग हमारे परिवार के लोगों ने किया तो उस अशुद्ध धन के प्रभाव के कारण सारा परिवार भ्रष्ट हो जाता है। बंधुओं, आपसे निवेदन है, अपने जीवन में खूब शुद्ध धन कमाएँ, क्योंकि यदि आप धन नहीं कमाएँगे तो इस दुनिया में बिना धन के कोई काम चलने वाला नहीं है। पर शुद्ध धन होना चाहिए।
कमाए गए धन से हम धर्म कर सकते हैं और जब हम धर्म करते हैं तो उससे हमें सुख प्राप्त होता है और जब हमें सुख प्राप्त होता है तो उससे हमारे हृदय में भक्ति उत्पन्न होती है और जब हमारे हृदय में भक्ति उत्पन्न होती है तो उससे हमें मोक्ष प्राप्त हो जाता है। बंधु, आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी नए विषय के साथ में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।